हाय LIBRA, तुला राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी पंद्रह दिन की रीडिंग करने वाले हैं, देखेंगे पंद्रह दिन आप सभी के लिए कैसे रहने वाले हैं, डिवाइन आपको क्या गाइड करने वाले हैं हम सब देखेंगे। इससे पहले कि आपकी रीडिंग को मैं स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि प्लीज़ वीडियो को थोड़ा सा पॉज कीजिएगा और जिन भी शक्ति में बिलीव करते हैं उनसे कनेक्ट होइए, उनसे प्रार्थना कीजिए कि वो आपको इस वीडियो के माध्यम से गाइड करें आने वाले पंद्रह दिनों के लिए। एंड ये आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय माँ काली, जय गुरु जी, जय राधा रानी जी की। प्लीज़ गाइड कीजिए भोले बाबा। लिब्रास के लिए पंद्रह नवंबर से तीस नवंबर क्या आ रहा है लिब्रास की लाइफ में? लिब्रास की लाइफ में क्या आ रहा है? प्लीज़ गाइड कीजिए भोले बाबा आने वाले जो जो पंद्रह दिन है। Thank you so much. Your dreams need a practical plan. Be bold and make the first move. Okay, expect powerful change. Hmm. Oh, <laughs> okay, Libras. Step out of your comfort zone and expect powerful change. पहले तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कुछ मिरेकुलस आपकी लाइफ में आने वाले पंद्रह दिनों में होने वाला है। ओके लिब्रास, और आ, हम्म और ये जो मिरेकल है ना, ये हो कैसे रहा है पता है? आपकी वजह से। ये कोई कोई पर्सन आकर नहीं कर रहा आपकी लाइफ में, समझ रहे हैं आप मेरी बात? आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आ रहे हो। आप आने वाले इन पंद्रह दिनों में कुछ ऐसा कर रहे हो लिब्रास जो आपने शायद पहले कभी नहीं सोचा था। कोई ऐसा कोई एक बड़ा फैसला या तो आप लेने वाले हो, या कुछ ऐसा एक्शन आप ले रहे हो, कोई ऐसा एक डिसीज़न आप बना रहे हो। और मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सिर्फ आप उसे मन में बना रहे हो, आप उसे इम्प्लीमेंट कर रहे हो अपनी लाइफ में, आप उसे प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में लेकर के आ रहे हो, उस चीज़ पर आगे बढ़ रहे हो। ठीक है, कुछ ऐसी चीज़ शायद आपने पहले कभी सोची नहीं थी, या फिर आपने शायद सोचा ही नहीं था कि आप ये काम कभी करोगे, या फिर ये एक्शन कभी लोगे, या इस तरफ कभी आगे बढ़ोगे, या जीवन में कभी आप ऐसे होने वाले हो। ठीक है, कुछ ऐसा आपकी लाइफ में इस वक्त में होने वाला है। ठीक है, इन पंद्रह दिनों में। Expect powerful change, step out of your comfort zone. Okay, तो कुछ बड़ा है अभी, वो कुछ लिब्रास के लिए इंटरनली है कि आप अंदर से बहुत चेंज हो रहे हो और जो आपके थॉट्स, थॉट पैटर्न जैसे रहे थे ना कि शायद आप कुछ ऐसे काम नहीं करोगे लाइफ में, ठीक है, कि भाई मैं तो वो नहीं करूँ। अच्छा, ये मैं किसी नेगेटिव सेंस में नहीं बोल रही हूँ, ये मैं पॉजिटिव सेंस में बोल रही हूँ। <laughs> इसे कुछ नेगेटिव मत समझिएगा, ये पॉजिटिव सेंस में है और ये आप ही के अच्छे के लिए है। एक्चुअल में इससे आपका कोई लाइफ पर्पस जुड़ा हुआ है, समझ रहे हैं आप मेरी बात। और शायद आपने अपने दिमाग में वो चीज़ सोची थी कि भाई मैं जीवन में ना, अपने जीवन में ये काम तो नहीं करने वाला या करने वाली, या फिर मैं ऐसे तो नहीं रहने वाला या रहने वाली, या ऐसे तो नहीं कुछ एक्शन लेने वाली मैं अपनी लाइफ में या अपने लेने वाला। वो कुछ आप करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और एक बात याद रखिएगा, ये जिस पाथ पर मुझे ऐसा लग रहा है ये कोई आपका एक, आपको एक रास्ता मिल रहा है या फिर कुछ आप एक, आप ऐसा कोई रास्ता चुन रहे हो और इस रास्ते में आप बहुत शाइन करने वाले हो। और एग्जैक्टली डिवाइन जो है ना वो चाहते थे कि आप उस पाथ पर चले। क्यों? क्योंकि ये आपका नॉर्थ नोड है, यही आपका लाइफ पर्पस है, इसे ही आपने जीना है। जिस चीज़ से शायद आप फियरफुल थे, कभी डरते थे या इग्नोर करते थे, ठीक है, यही आपका वो जिसे कहते हैं पाथ, एक्चुअल पाथ है। ये वो मोड़ है जिसे हम कहते हैं कि जो काम हमने नहीं सोचा ना जीवन में कि नहीं करेंगे, वहीं पे वहीं पर आ गए और हमें संतुष्टि भी अब वहीं मिल रही है। अच्छा, ये काम ऐसा है कि ऐसा नहीं है कि आप इस जगह पर अगर आप हो तो आप अपने आप को अनकंफर्टेबल फील कर रहे हो, कंफर्ट जोन से तो बाहर आ रहे हो, थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील कर सकते हो, लेकिन इसमें मुझे शांति ज़्यादा मिल रही है। कहते हैं ना <coughs> एक बात बताइए, जब आप अपने लाइफ पर्पस को जीते हो ना, तो ऐसा तो है नहीं कि एक असंतोष का भाव तो आएगा नहीं आपको, अंदर से संतुष्टि बहुत मिलेगी, अंदर से पीस बहुत मिलेगा। अभी वो पाथ थोड़ा सा अनकंफर्टेबल आपको लग सकता है कि एक डाउट अंदर से आएगा, ये मेरे लिए सही है, ये मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, शायद नहीं हो पाएगा, लेकिन चलो अंदर से आवाज़ आ रही है, करते हैं। ये वो वाली एनर्जीज है। और ये जो अंदर की आवाज़ है ना आपकी, ये आपकी डिवाइन की वॉइस है, वो आपको सही डायरेक्शन पर लेकर जा रहे हैं, सही ट्रैक पर आ गए। अब आप समझ लीजिए पंद्रह दिनों में सही ट्रैक पे आ गए। आप बने ही इस चीज़ के लिए थे जो आप ये करने वाले हो अब, समझ रहे हैं आप।
Oh my God, powerful, expect powerful change, very powerful. ये बदलाव, ये चेंज बहुत ही पावरफुल रहने वाला है आपकी लाइफ में। इलेवन इलेवन है ना आज, इलेवन इलेवन का पोर्टल यही लेकर के आ रहा है आपके लिए। मैंने इस पर शॉर्ट्स बनाए थे, कलेक्टिव के लिए था वो, और अलग-अलग तो मैं नहीं बना सकती, ज़ोडिएक साइन के लिए इतना टाइम भी नहीं होता है मेरे पास। तो यस, आपके लिए इसमें मैसेज आ गया है माय डियर लिब्रास, ठीक है। हम्म, beautiful beautiful beautiful. Thank you Bhole Baba, thank you so much. Please बताएं किस एनर्जीज में रहने वाले हैं इन पंद्रह दिनों में लिब्रास, किस एनर्जीज में रहेंगे लिब्रास, किस एनर्जीज में रहने वाले हैं आने वाले पंद्रह दिनों में। फाइव ऑफ माइकल, क्या बात है, ओके। और माइंडसेट कैसा रहेगा प्यारे लिब्रास का, प्लीज़ बताएं माइंडसेट कैसा रहेगा भोले बाबा इन पंद्रह दिनों में। हाँ, ओ, ओ भाई क्या बात है, three of Michael bottom of the deck है भाई। थॉट्स तो थॉट ही थॉट है यहाँ पर तो। फोर ऑफ माइकल, ये माइकल जो है ना ये थॉट्स के बारे में बताते हैं आपके, ठीक है। फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, सेवन ऑफ सोर्ड्स की energy, three of swords, four of swords, many swords. Hmm, let's see, थोड़ा सा एनर्जीज ले लें हम, क्या है ये। ये माय डियर लिब्रास, तो ये ना पता है क्या है, sorry for the space my dear, मेरे स्पेस थोड़ा कम है तो जितना दिखे उतना देखिए, ठीक है। ये एनर्जीज मुझे ऐसी बता रही हैं कि थोड़ा ना शेकी एनर्जीज में आप रहने वाले हो। <laughs> डरना मत, ठीक है, समझो इस बात को। शेकी एनर्जीज क्या है कि आपके सामने ना एक्चुअल में, अ, वो चीज़ें आपको एक्चुअल में पता चल रही हैं। मैंने बोला ना कि step out of your comfort zone के साथ कि कुछ ऐसा हो रहा है और आप एक मूव ले रहे हो, आप एक डिसीजन बना रहे हो, आगे बढ़ रहे हो अपनी लाइफ में। और सोर्ड्स तो हमें वैसे भी डिसीजंस के बारे में ही बताते हैं, तो येस आप उस एनर्जीज में हो और, अ, आपकी खुद के ये डिसीजंस में भी आपको थोड़ा सा ना, अ, ये शेक कर दे, हिला दे और आपको वो रियलाइज हो जाए, ओके जो मैं कर रहा था या जिस, जिस बात पर था वो मेरे लिए सही नहीं था, ठीक है, और ये मेरे लिए सही है। और कहीं ना कहीं आप जो डाउट्स हैं ना थोड़े से, आप वहां अपनी स्ट्रेंथ को जांच रहे हो, समझ रहे हो अपने आप को, जिसे कहते हैं ना कि थोड़ा सा वो करना, ओके लेट्स सी, देखते हैं कि ये मैं कर पाता हूँ कि नहीं कर पाता, let's see, let's see, let let's try, ठीक है। ये वो वाली एनर्जीज है, चलो ट्राई, ट्राई करके देखते हैं। ये वो वाली एनर्जीज मुझे यहाँ पर मिल रही है।
आप वो सब ट्राई कर रहे हो और इस एनर्जीज में हो कि ठीक है, थोड़ा सा ये ऊर्जा मुझे हिलाएगी या थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट में लेकर के जाएगी, थोड़ा सा ये मैं चैलेंज ले रहा हूँ अपने लाइफ में या ले रही हूँ और चल कर देखते हैं इस बात पर क्या मिलता है हमें। और ये देखो ना, आपके जो माइंडसेट है वहाँ पर भी सेवन ऑफ माइकल, इस इस कार्ड को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, टू पार्ट्स हैं, दिख रहे हैं यहाँ पे टू पार्ट्स हैं और ये रहे एंजल। और आप सोच रहे हो, वैसे तो चुन ही लिया है आपने ये पाथ, कुछ लोगों के लिए यहाँ पर मैसेज है कि आपने शायद एक पाथ चुन लिया है और अब आप सोच रहे हो चलूं या नहीं चलूं, क्या आने वाला है आगे, क्या अनफोल्ड होगा। फॉगी है ना सिचुएशन, अभी क्लैरिटी नहीं है। मैं ये नहीं कह रही कि आपको तो सब कुछ दिख गया, आपको क्लियर हो गया कि ये पाथ मुझे क्लियर हो गया हंड्रेड परसेंट, ये तो मैं आपको बता रही हूँ <laughs> ठीक है, लेकिन आप अभी भी कंफ्यूज हो, कंफ्यूजन के साथ ही बढ़ रहे हो। कुछ लोगों के लिए वो पाथ आपने चूज कर भी लिया है और कुछ लोग करेंगे, लेकिन कंफ्यूजन साथ में चल रही है आपके, कंफ्यूज अभी भी हो कि क्या सही चुना है। इस तरह का माइंडसेट, समझ रहे हो आप मेरी बात? ये आपके अंदर की बात है, अंदर की, दिल की बात, आपके अंदर मन की बात जैसे बोलते हैं हम। और देखिए आपको यहाँ पर बोला जा रहा है with the seven of Michael ना, कि आप आगे बढ़ना चाह रहे हो और बढ़ भी रहे हो, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हो, एक बेबी स्टेप्स होते हैं ना, वो आप ले रहे हो, कोई जल्दबाजी नहीं है, बस कर रहे हो। और इस बारे में ना और डिटेल्स लीजिए जहां आप आगे बढ़ रहे हो, डिटेल्स और लेना। और मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि <coughs> किसी पे अंधविश्वास कर लो, किसी की बस यूं ही सुन लो, अपने ऊपर विश्वास करके, या फिर मैं कहूँगी कि अपने हार्ट को फॉलो करो। सेवन ऑफ सोर्स जो है ना वो आपके आपके बारे में बताता है कि अगर आप एग्जैक्टली अगर आप चाहते हो ना कि अगर आप किसी ऐसी सिचुएशन में हो कि आपको पता नहीं चल रहा है, सेवन नंबर का कार्ड है, डिवाइन नंबर है ये, ठीक है, कि आपको किस डायरेक्शन में आगे बढ़ना है या फिर जो चूज़ करा है आपने वो आपके लिए सही है या नहीं है, वो आंसर आपको आपके अंदर मिल जाएंगे, वो आंसर आपको आपके अंदर मिलेगा। आपकी डिवाइन एनर्जीज जो है ना वो आपको आपकी इंट्यूशन के थ्रू आपको वो गाइडेंस देंगे, आपकी इंट्यूशन के थ्रू, या फिर आप उनसे प्रार्थना कीजिए और मेडिटेट कीजिए, किसी ना किसी फॉर्म में वो आपको डायरेक्टली वो मैसेज देंगे, किसी भी फॉर्म में आपको वो मैसेज देंगे। और ऐसा ही कुछ माइंडसेट, ऐसे ही कुछ एनर्जीज में आप लोग रहने वाले हो। और आप लोगों को बोला जा रहा है ये जो भी पास्ट की आपके थॉट्स रहे हैं ना पुराने, उन्हें अब रिलीज कर दो, अब उनको दोबारा से मत आने देना, उन्हें अब रिलीज कर दो। आएंगे वो, डेफिनेटली आएंगे, वो चीज़ें आएंगी आपके पास दोबारा से, लेकिन आपको उन्हें रिलीज कर देना है और अपने आप को मोटिवेट करते हुए आगे बढ़ना है। नॉलेज और इकट्ठी करो उस जगह के लिए, उस, उस पाथ के लिए और नॉलेज इकट्ठी करो और आगे बढ़ो। बस मेडिटेट करो, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मेडिटेशन से क्या है, आपका कनेक्शन डिवाइन के साथ डायरेक्ट होगा। और कनेक्शन डायरेक्ट होने का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ आपको आपके अंदर ही मिल रहा है। अंदर मिलने का मतलब क्या है, किसी भी फॉर्म में आपको गाइडेंस मिलेगी। मे बी आप फ़ोन ऑन कर रहे हैं, कोई शॉर्ट आपके सामने ऐसा आ गया, कोई मैसेज ही आपके सामने ऐसा आ गया, कोई वीडियो ऐसी आ गई, कुछ कोई मैसेज आपको लिखा हुआ आ गया, किसी की व्हाट्सएप आ गया आपको ऐसा कि आपको वो आपका मैसेज दे रहा है, आपको वो गाइडेंस दे रहा है। ये होता है कनेक्शन बनाना। इसलिए बोलते हैं मेडिटेट कीजिए। सबको अपने अंदर ही आंसर नहीं मिल रहे होते हैं, इतने जल्दी नहीं मिल जाते हैं, ठीक है। पास्ट की एनर्जीज को रिलीज कर दो, अपने अंदर के नेगेटिव माइंडसेट को अपने ऊपर हावी मत होने देना। ये होगा, होगा, ये बता रही हूँ मैं आपको, क्योंकि यूं ही पास्ट की एनर्जीज जो है रिलीज नहीं हो जाती है, पास्ट के थॉट्स यूं ही रिलीज नहीं हो जाते हैं। आप चल तो पड़े हो, जब हम कहते हैं ना, जब हम बिल्कुल सही डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं ना, और नेगेटिविटी आती है हमें पकड़ने के लिए, और पकड़ने के लिए आती है कि भैया आगे ना बढ़े, ये सही जगह पे जा रहा है, इसे पकड़ के बैठ जाओ, इसके ऊपर भारी हो जाओ, इसे आगे ना बढ़ने दो, इसके अंदर डाउट्स आ जाए, इसके अंदर फियर आ जाए, अरे मैं बढ़ूं या नहीं बढ़ूं, समझ रहे हो? तो उस वक्त आपको हारना नहीं है उन नेगेटिव थॉट्स के साथ। अपने आप को जितना हो सके एनकरेज कीजिए और अपने ऊपर यकीन रखिए और आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। Let's see Singles के लिए क्या आ, आ रहा है इन पंद्रह दिनों में भोले बाबा, जो लोग सिंगल हैं, लिब्रास तुला राशि वाले, उनके लिए पंद्रह दिनों के लिए क्या आ रहा है, पंद्रह दिनों में क्या आ रहा है, प्लीज़ गाइड करें। देखिए आपको भी यही बोला जा रहा है my dear Singles, क्या बात है, आपके पास तो अवेलेबल है ऐसी चीज़ें, आपके आसपास ही है कहीं, ठीक है, आपके आसपास ही है कुछ जो आप चाहते हो ना अपनी लाइफ में, आपके आसपास ही है। आ, आप अपॉर्चुनिटी चाहते हो आप अपनी लाइफ में, तो सबसे पहले तो अपने माइंडसेट को पॉजिटिव कर लो लिब्रास, जो Singles की मैं बात कर रही हूँ, जो भी आपके साथ पास्ट के एक्सपीरियंस हुए हैं, ठीक है, किसी ने आपको ठुकराया है या फिर आपने जिसे चाहा था वो आपको नहीं मिला या मिली, या फिर जो भी सिचुएशंस रही हैं आपके साथ, अपने अकॉर्डिंगली देखिए, ये एक जनरल रीडिंग है, प्लीज़ उन्हें रिलीज़ करो। हर चीज़ ना किसी रीज़न के लिए होती है, बस आपको उसे, उस जो भी था आपका नेगेटिव, जो भी कनेक्शन या फिर जहाँ भी आप स्टक हो अभी भी, उसे रिलीज़ करो और आने वाली जो अपॉर्चुनिटीज़ है ना उसके लिए अपने आप को ओपन कर लो।
समझ रहे हो आप, आगे बढ़ो, आगे। उसी पास्ट में बैठे रहने से कुछ नहीं हासिल होगा। आप आने वाले पंद्रह दिनों में ना with the five of Raphael यहाँ पर आप लोग पास्ट में ही स्टक्ड दिख रहे हो। और मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आपकी तरफ अपॉर्चुनिटी भी आ रही है, आपकी तरफ कोई एक न्यू कनेक्शन आपकी लाइफ में आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। लेकिन आपको बोला जा रहा है ये कनेक्शन की एंट्री कैसे होगी, जब आप अपने आसपास खुशियों को देखना स्टार्ट करोगे, अपने गम को हटा दोगे अपनी लाइफ के हर एस्पेक्ट में, खासकर अपने रिलेशनशिप्स में ही। जो पास्ट था, जो एक्स था, जो भी था वो चला गया। किसी कोई भी रीज़न कोई भी हो सकता है माय डियर, मैं यहाँ किसी को गलत या सही नहीं बोल रही हूँ। इवन ये उन लोगों के लिए रीडिंग है जिनके हस्बैंड या वाइफ आई थिंक आप छोटी एज में थे और या फिर जिस भी एज में थे वो जा चुके हैं इस इस दुनिया से, और अब आप आगे बढ़ना चाहते हो, आपको भी एक न्यू पार्टनर की ज़रूरत है, एक सपोर्ट की ज़रूरत है। जितने भी Singles हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ राइट नाउ, ठीक है। तो माय डियर आपको यहाँ पर बोला जा रहा है जो हो चुका वो हो चुका, उस चीज़ में उस एनर्जीज में आप स्टक नहीं रह सकते, आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। डिवाइन भी यहाँ पर यही चाहते हैं, तो आगे बढ़िए क्योंकि आपकी तरफ अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं। लेकिन उसके लिए सबसे पहले तो अपने आसपास जो आपकी खुशियाँ हैं ना, जो आपके अपने हैं, जो आपके अपने लोग हैं, उनको लेकर के अपने दिल को ओपन कीजिए, अपने हार्ट को ओपन कीजिए, अपने हार्ट चक्र को ओपन कीजिए। जब आप उनको लेकर के ओपन होंगे ना तो आपकी लाइफ में खुद ब खुद नई अपॉर्चुनिटीज़, नए ऑफर्स आपकी लाइफ में आएंगे, ठीक है। तो पहले तो अपने आप को ओपन करो, आपके लिए यही है, क्योंकि ये इन पंद्रह दिनों में भी आप स्टक्ड हो पास्ट में, लेकिन आपके तरफ अपॉर्चुनिटीज़ भी आ रही हैं, ऑप्शंस भी आ रहे हैं आपकी लाइफ में, लेकिन आप उधर ध्यान नहीं दे रहे हो। और ऐसा नहीं है कि सब ऐसा करेंगे, आप अपनी एनर्जीज को शिफ्ट कर सकते हो। आपके लिए ये मैसेज है, इसलिए आपको यहाँ पर गाइडेंस दी जा रही है, ठीक है। Thank you Bhole Baba, thank you so much. Again यहाँ पे मैंने बोला ना एनर्जीज का क्या है कि पास्ट की ऊर्जा को जो है रिलीज करो, पास्ट के थॉट्स को रिलीज करो, जो भी पास्ट था माय डियर उसे रिलीज करो। अब उसे रिलीज करने का वक्त आ गया है, अब आगे बढ़ने का वक्त आ गया है, ठीक है। अब एक डिसीजन बनाने का वक्त आ गया है, ओके। डिसीजन बनाओ और आगे बढ़ो, घबराओ मत। पास्ट जो था वो हो गया, ओके। जो लोग भोले बाबा रिलेशनशिप में हैं, मैरिड है, रिलेशनशिप में हैं, <clears throat> उनके लिए पंद्रह दिनों में क्या आ रहा है और अदर रिलेशनशिप्स उनके कैसे रहेंगे, प्लीज़ बताएं। LIBRA तुला राशि, next fifteen days, page of Raphael, okay. Hmm मैंने बोला ना Singles को तो मैंने बोला कि उनकी तरफ कोई अपॉर्चुनिटी आ ही रही है, आई I mean mean, कोई ऑफर आ रहा है, ठीक है, कोई पर्सन उनकी तरफ आते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन उसके लिए पहले अपने आसपास की ऊर्जा अपने आसपास के लोगों के लिए ओपन हुई है, ठीक है, अपनों के लिए ओपन हुई है, वो एनर्जीज आपकी लाइफ में आ रही है। <coughs> और जो लोग यहाँ पर रिलेशनशिप में हैं, मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है, Singles के लिए कि आपके partner I mean single sorry singles बोल रही हूँ, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, मैरिड नहीं है, जिनको कमिटमेंट नहीं मिला, आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट दे सकते हैं। ओके, आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट दे सकते हैं इस वक्त में, हाईली चांसेस यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं। और उनका प्यार आपके लिए बहुत बढ़ रहा है और बहुत ही लविंग एनर्जीज यहाँ पर नज़र आ रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर ना इन पंद्रह दिनों में आपके बिना रह नहीं सकते। और यही हाल जो लोग मैरिड कपल्स हैं ना, उनके लिए भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, कि आप लोगों का प्यार एक दूसरे के लिए बढ़ता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन एक मैसेज देना चाहूँगी लिब्रास, जो लोग मैरिड हैं, एक कार्ड और निकालते हैं, then मैं बोलती हूँ, ठीक है। Thank you Bhole Baba. नहीं, ये मुझे नहीं चाहिए, एक बार और। Thank you Bhole Baba, please guide कीजिए। Thank you. Three of Michael, exactly exactly जो मेरे माइंड में ये चीज़ आई थी ना, जो मुझे मैसेज मिला आपके लिए। जो लोग देखिए ये क्योंकि जनरल रीडिंग है ना, तो सबके साथ एक ही वाले मैसेज नहीं आ रहा, तो यहाँ पे बहुत सारे लोग देख रहे हैं, बहुत सारे लिब्रास देख रहे हैं, तो जो मुझे मैसेज मिल रहा है, अब आप देखिएगा आप किस एनर्जीज में हो। My dear, अगर आप अपने पार्टनर को बहुत ही एक ऐसी एनर्जी से देख रहे हो ना कि आपके पार्टनर तो बहुत प्यार करते हैं आपको, यहाँ पर ऐसी एनर्जीज मुझे दिखाई दे रही है, आपके पार्टनर बहुत लविंग है आपको लेकर के, बहुत ओवर ओवर पोसेसिव भी मुझे लग रहे हैं आपको लेकर के, ठीक है, आपकी तरफ बहुत ज़्यादा उनका माइंड है, लेकिन आप क्या कर रहे हो, आप पता है क्या, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप उन्हें थोड़ा इग्नोर कर रहे हो, समझ रहे हो, आप उन्हें थोड़ा सा इग्नोर कर रहे हो, आप उनकी तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हो, या फिर आप बहुत ही फॉर ग्रांटेड आप उन्हें ले रहे हो, आपको जैसे फ़र्क नहीं पड़ता, देखा जाएगा काइंड ऑफ एनर्जीज मुझे यहाँ पर एनर्जीज मिल रही हैं आपकी कि देखेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब थोड़ा सा सीरियस हो जाओ, ठीक है, थोड़ा सा सीरियस हो जाओ, इतना केयरलेस मत होकर के मत दिखाओ इस रिलेशनशिप में, चाहे आप मैरिड हैं, ठीक है, चाहे आप ए, किसी रिलेशनशिप में हो, सीरियस होना है आपको, उस तरफ अपने एफर्ट्स डालने हैं। अगर आप फॉर ग्रांटेड लेते रहे अपने पार्टनर को, तो आप इस रिश्ते को खो सकते हो, समझ रहे हो। अभी ये चाहे मैं कहूँ कि कुछ लोग परमानेंट रिश्ते को खो सकते हैं और कुछ लोगों का यहाँ पे ब्रेकअप है, या फिर इस तरह के हाई चांसेस बनते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं, स्थिति बिगड़ेगी ऐसी सिचुएशन में। अगर अब ये, अब आप खुद देखिए, अगर आपको ये मैसेज मिल रहा है, आपको ये बताया जा रहा है कि ये ऊर्जा आ रही है, अब आपको क्या करना है, आपको उसका, उसके एफर्ट्स डालने हैं उस पर, ठीक है। जो आपको गाइडेंस दी जा रही है कि आपको केयरलेस नहीं होना है, अपने रिश्ते को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, अपने पर्सन को नहीं लेना है इस तरीके से, थोड़ा सीरियस होकर के दिखाइए। अगर आपका पर्सन सीरियस है ना, तो आपको इक्वल गिव एंड टेक करने की ज़रूरत है।
आपको भी अपनी तरफ से एफर्ट्स डालने की ज़रूरत है, अदरवाइज आप एक अच्छे रिलेशनशिप को, एक अच्छे रिश्ते को खो सकते हो माय डियर लिब्रास। अगर आप बहुत ज़्यादा करियर ओरिएंटेड हो रहे हो अपनी लाइफ में, तो आपको बोला जा रहा है रिश्ते को इग्नोर मत कीजिए, रिश्ते पर भी फोकस कीजिए, ओके? नहीं तो एक अच्छा रिश्ता आप हाथ से खो सकते हो और यही सिचुएशन आपके अदर रिलेशनशिप्स पर भी रहेगी। अदर रिलेशनशिप्स में अगर मैं बात करूं, देखिए वैसे तो हार्मनी बनी रहेगी, बशर्ते कि आप केयरलेस नहीं हो उन रिश्तों को लेकर के, आप भी अपने एफर्ट्स दे रहे हैं, इक्वल गिव एंड टेक वाली एनर्जीज होनी चाहिए। अदरवाइज क्या होगा ना कि दूसरे जो रिश्ते हैं फिर वो आपको, अगर आप उनको इसी तरीके से इग्नोर करते रहोगे तो उनके भी फिर आप वो भी कुछ आपको ऐसी बातें कर दे, कह दें या फिर वो कुछ ऐसा आपके साथ कर दें तो उसके भी नेगेटिव आपको आउटकम फिर देखने को मिलेंगे। समझ रहे हैं आप? हेल्थ के लिए क्या आ रहा है लिब्रास के लिए आने वाले पंद्रह दिनों में? Ace of Michael, spirituality, moon, moon का कार्ड आना बहुत ही ब्यूटीफुल है आपकी Spirituality में, आ, क्योंकि ये कने-, आ, बिल्कुल कनेक्ट कर रहा है जो मैं आपको आपके लाइफ पर्पस को लेकर के भी जो गाइड मैसेज दे रही हूँ ना, ओवरऑल गाइडेंस के सेवन ऑफ एरियल, ओके, हाँ ओके ओके, मुझे दोबारा से शफल करना होगा। ओके भोले बाबा प्लीज बता। हाँ जी बिल्कुल, ओके। देखो लिब्रास, एक बात बोलूँगी, बहुत ही यहाँ पर ना three of Michael and nine of Michael की एनर्जीज है। हम्म ओके, तो यहाँ पर जो आपको बोला जा रहा है, आपका जो करियर है, करियर में लिब्रास मुझे ऐसा लग रहा है कि मे बी आप जिस तरफ बहुत ज़्यादा अपने एफर्ट्स डाल रहे थे, जहाँ आपने अपने बहुत अपना टाइम इन्वेस्ट करा है, अपना बहुत समय दिया है, हार्ड वर्क करा है, अपनी मेहनत डाली है करियर में, और मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको उसके आउटकम आने वाले पंद्रह दिनों में ना उतने अच्छे मिल नहीं रहे हैं। ये जो आप करते आ रहे हो मैं उसकी बात बता रही हूँ, ठीक है। और आप बहुत ज़्यादा ना, जिसे कहते हैं कि नेगेटिव थॉट्स में बहुत ज़्यादा, चिंताओं में बहुत ज़्यादा जा रहे हो, ठीक है। आपको यहाँ पर बोला जा रहा है आप जो भी कर्म कर रहे हो, जिस तरफ भी, देखिए कुछ लोगों के लिए ना एकदम से ये कोई एक शिफ्ट मुझे नज़र आ रहा है। मे बी आप लोग, आपके अंदर कुछ जग रहा है, कुछ आपको दिखाई दे रहा है with the moon card also. समझ रहे हैं आप कि आपको एकदम से कुछ समझ में आ रहा है कि एग्जैक्टली कि जो मैं कर रहा हूँ वो शायद मेरे लिए नहीं है और मेरा पाथ कुछ और है, मेरा करियर पाथ कुछ और है। ओके, दैट्स वाई कि मुझे यहाँ पर मैं जितने भी एफर्ट्स डाल रहा हूँ, जितना भी हार्डवर्क कर रहा हूँ, मुझे उसके रिजल्ट्स नहीं मिल रहे। वो होता है ना कि बस waiting period, waiting period, waiting period, patience लाओ, पेशेंस लाओ वाली एनर्जीज हैं, ठीक है। लेकिन जो जिस तरह का आउटकम, ये नहीं कि बिल्कुल ज़ीरो है, आपको आउटकम ही नहीं मिल रहा है आपके आपके करियर में मिल रहा है, लेकिन उससे आप बिल्कुल हैप्पी नहीं हो। वो उतना नहीं है जितना आप इन्वेस्ट कर रहे हो, जितना आप हार्डवर्क दे कर रहे हो, उतना आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है उसका, ऑनेस्टली मैं बोलूँ तो। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि सबसे पहले जो आपके लिए कार्ड्स निकले हैं अभी, क्योंकि एक जनरल रीडिंग है तो अपने अपने अकॉर्डिंगली अप्लाई कीजिए, किसी की भी personal reading नहीं है तो मैं किसी भी तरह के आउटकम पर नहीं जा सकती हूँ। तो बस इस समय आपको डिवाइन पता क्या बोल रहे हैं कि अननेसेसरी ना आप बहुत ज़्यादा सोचो मत, ठीक है। सिर्फ आपको इस समय जो आप अपनी लाइफ में चाहते हो, जिस तरफ आप आगे बढ़ना चाहते हो, उस पर फोकस करिए और आगे बढ़ते रहिए। आउटकम क्या होगा उसके बारे में मत सोचो। माना आपको डिजायर्ड आउटकम नहीं मिल रहे हैं, जो आप चाहते हो वैसा आपको फ्रूट नहीं मिल रहा है, जिससे कि आपका दिल दुख रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर इस तरह के नेगेटिव फीलिंग्स, नेगेटिव थॉट्स को रिलीज करना है, ठीक है। चाहे वो चिंता है, चाहे वो आ, कोई गिल्ट है अंदर कि शायद मैंने और एफर्ट्स डाले होते, ठीक है, चाहे वो कुछ भी है, किसी तरह का रिग्रेट ही क्यों नहीं हो। आपको यहाँ पर बस ये बोला जा रहा है कि इस तरह के थॉट्स से ना आपको डील करना है इस वक्त में। मे बी ये आपकी ना परीक्षा चल रही है लिब्रास, इस वक्त पे आपको देखा जा रहा है कि आप किस तरीके से डील कर रहे हो इस सिचुएशन को। तो यहाँ पर डिवाइन आपको सिर्फ यही बोल रहे हैं कि इस वक्त जो भी हो रहा है ना, आप अपने अंदर पेशेंस रखो और आगे बढ़ो, ठीक है, आगे बढ़ो। बस जो आप अपनी लाइफ में चाहते हो उस तरह फोकस करके आपको आगे बढ़ना है, भले ही उसके डिजायर्ड रिजल्ट आपको इस समय नहीं मिल रहे हैं जो आप चाहते हो। इस वक्त हार नहीं माननी है, जीत आपको मिलेगी। और ये मैं आपको क्यों बोल रही हूँ, बहुत से लोगों को यहाँ पर जीत मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर एस ऑफ माइकल है बाद में, ठीक है, जो कि एस ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज है।
वो आपको सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी। तो इसीलिए मुझे ऐसा भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कोई एक आइडिया जो मैं आपको बता रही हूँ ना यहाँ पर कुछ लोगों के लिए कि यहाँ पर कोई कम, आप अपने एक ऐसा कुछ काम करने वाले हो शायद जो आपने सोचा नहीं था, तो यस <coughs> कोई ऐसा आइडिया, कोई कुछ ऐसा टिंग आपके माइंड में होने वाला है कि मुझे इस तरफ आगे बढ़ना है, या फिर इस तरफ मुझे अपने लाइफ में डिसीजन बनाना है, इस तरफ मेरी प्रोग्रेस है, या ये चीज़ मेरे लिए है। तो वो चीज़ होगी कब? जब आप इस सिचुएशन से बाहर आओगे तभी होगी ना। अगर आप इसी टेंशन में, इसी रिग्रेट में, इसी गिल्ट में, इसी इन्हीं तरह की वरीज में अगर आप बैठे रहोगे तो आप अपनी लाइफ में डिसीजन कैसे बना पाओगे? अगेन अगेन वही वाली बात है, five of cups and ace of Michael, कि देखो जो हो चुका वो हो चुका, अब आगे बढ़ना है, आगे की तरफ देखना है। जो आप अचीव करना चाहते हो उस तरफ देखिए, बस अपने एफर्ट्स डालते रहिए। मुझे ऐसी ऊर्जा मिल रही है कि अपने एफर्ट्स में कमी मत डालिएगा लिब्रास, चाहे आपको उसके फ्रूटफुल रिजल्ट्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, जीत तो निश्चित है आपकी। जो भी आइडियाज़ आपके अंदर आ रहे हैं उसको भी इम्प्लीमेंट कीजिए और अपना हार्डवर्क अपना थाउजेंड परसेंट देते रहिए। रिजल्ट आपको फॉर श्योर मिलेगा, वो प्रोग्रेस आपको देखने को मिलेगी। लेकिन इस वक्त पे इन पंद्रह दिनों में हैव पेशेंस, पेशेंस बनाकर चलो। ये वक्त आपका पेशेंस का है, ये डिवाइन आपको करेक्ट यहाँ पर बता रहे हैं आपके करियर में। ओके, अच्छा ये जो पंद्रह दिन है ना लिब्रास, आपको बोला जा रहा है कि जितना हो सके क्लियर कम्युनिकेट कीजिएगा अपने आसपास के लोगों से, चाहे आपका पर्सनल एरिया है, चाहे आपका करियर है, चाहे आपकी ओवरऑल लाइफ की बात कर रही हूँ। ओवरऑल आपको कोई चीज़ें छुपानी नहीं है। मतलब यहाँ पर ना इस मूवमेंट पर मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसगाइड मिसगाइड होना, इन सब चीज़ों का ना वक्त नहीं है आपके लिए। आपको बोला जा रहा है क्लियर कट होकर के, ट्रूथफुल होकर के अपनी लाइफ में बढ़िए। कहीं अगर कोई डाउट है, किसी से क्लियर करने की ज़रूरत है तो कम्युनिकेट क्लियरली कीजिए, ठीक है। अगर आपको कुछ कहने की ज़रूरत है, अपने इमोशंस को रखने की ज़रूरत, अपनी बातों को रखने की ज़रूरत है तो प्रेजेंट कीजिए, ठीक है। ट्रूथफुल होकर के आपको अपनी लाइफ में बढ़ना है। जितना आप ट्रूथफुल होकर के अपनी लाइफ में बढ़ेंगे उतनी ही ग्रोथ आपको अपनी लाइफ में यहाँ पर मिलेगी। और जितना आप अपने इमोशंस को हाइड करोगे, जितना आप अपने फेसेस पर, जिसे कहते हैं ना कि टू मास्क लगा करके चलोगे कि चाहते कुछ और हो, कर कुछ और रहे हो, बोल कुछ और रहे हो, तो उतने ही आपको उसके नेगेटिव रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो जितना हो सके ऑनेस्टी के साथ आगे बढ़िए। और एक बात है इन पंद्रह दिनों के लिए भी लिब्रास, <coughs> ये जो भी कार्ड्स आए हैं, लेकिन जो मुझे फीलिंग आ रही है, आप बिल्कुल सही दिशा में आगे बढ़ रहे हो, आप आगे, आपकी लाइफ में ग्रोथ हो रही है, आप अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में एक न्यू पोर्टल ओपन हो रहा है, लेकिन अपने नेगेटिव माइंडसेट को जो है अपने ऊपर हावी मत होने दीजिएगा।
ओके, नेगेटिव माइंडसेट को आपको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की, तो हेल्थ आपकी बिल्कुल परफेक्ट रहेगी, कोई इश्यू नहीं है हेल्थ में। बस आपको ये बोला जा रहा है थोड़ा सा अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखिएगा। मेंटल हेल्थ किस लिए, कि ये जो भी थोड़े से जिसे कहते हैं ना कि लाइफ में वो एक, अ, स्टॉपर्स आते हैं, बम्प्स आते हैं, उनसे आपको हिलना नहीं है, ठीक है, उनसे अपने माइंडसेट को हिलाना नहीं है। ये अप एंड डाउन, ये मून भी, मून का कार्ड है ना यहाँ पर, ये, ये एक फेज चल रहा है आपका, तो ये भी फेज आया है, ये भी फेज निकल जाएगा। बस ये एक टेस्टिंग टाइम पीरियड है आपका कि आप कितने पॉजिटिव रहते हो। जितने पॉजिटिव, जितनी क्लैरिटी के साथ अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे ना, जितने कॉन्फिडेंट होकर के बोल्ड एनर्जीज के साथ अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे, उतनी ही आपको ग्रोथ मिलेगी, उतने ही आप लाइफ में सही डिसीजंस बना पाओगे। लेकिन ट्रुथफुल होकर के, ये मैं गलत चीज़ों के लिए बिल्कुल नहीं बोल रही हूँ कि आपका दिल कुछ और कह रहा है और आप कर कुछ और रहे हो, तो उसकी गारंटी मैं भी नहीं ले रही, ठीक है। ट्रुथफुल होकर के आगे बढ़िए और दूसरों के साथ क्लियर कम्युनिकेट कीजिए, ताकि आपके अंदर सिरदर्दी ना रहे कि किसी ने मुझे गलत समझ लिया, किसी को मैंने गलत समझ लिया, या बीच में क्या प्रॉब्लम हो गई, कहीं डाउट्स हैं, कहीं कुछ क्लियर करने की ज़रूरत है, क्लियर कीजिए जाके, ठीक है। अपनी बातों को रखिए, सुनिए, सुनना भी है और रखना भी है, दोनों काम करने हैं, ठीक है। मून की एनर्जीज है तो यस, ये वक्त my dear Libras, आप स्पिरिचुअली आपके सेंसेस बहुत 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 ज़्यादा स्ट्रांग हो रहे हैं, ठीक है। आपकी इंट्यूशन पावर्स बहुत स्ट्रांग है और बिल्कुल एक्यूरेट है। इस समय आपको आपकी इंट्यूशन के थ्रू बिल्कुल एक्यूरेट गाइडेंस, एक्यूरेट मैसेजेस मिलने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है ये वक्त ना आप डाउट्स भी बहुत करोगे, ये भी मैं आपको बता दूं, आपको डाउट नहीं करना है अपनी इंट्यूशन पर, अपने सेंसेस पर, जो आपको फील हो रहा है, जो आपकी गट फीलिंग आपको बोल रही है, जो आपको एनर्जीज बता रही हैं, उन पर ट्रस्ट कीजिए और आगे बढ़िए, ठीक है। और बिल्कुल इसी तरीके से आगे बढ़ते रहिए। और चीज़ों को ना देखिए ऊपरी सतह पर, अगेन मैं बोलूँगी मून का कार्ड है यहाँ पर, ऊपरी सतह पर जो भी हो रहा है, सरफेस लेवल पर जो भी हो रहा है, उसको लेकर के जजमेंट्स मत दीजिएगा, अपनी लाइफ को जज करना मत स्टार्ट कर दीजिए। मैंने पहले भी ये बात बोली है, आप लोग बहुत ओवर थिंक करते हो, बहुत ज़्यादा नेगेटिव थिंकिंग में चले जाते हो। सिचुएशंस थोड़ी सी तब्दील हुई और आप भी, आपके अंदर बहुत बड़ी, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आ जाती है। जिसे कहते हैं ना कि आप बिल्कुल यूं ऊंचाई पर जा रहे हो, यूं पॉजिटिविटी एकदम से इतने एक्टिवेट थे, पॉजिटिव थे, और जैसे ही जरा सा चेंज हुआ बिल्कुल नीचे, तुरंत के तुरंत, और वहीं आपको उसके रिजल्ट भी देखने को मिल जाते हैं with the three of swords, है कि नहीं। तो आपको बोला जा रहा है कि इस मोमेंट पर ना अपने आप को पॉजिटिव रखिए, अपने अंदर के पेशेंस को बनाए रखिए और डीपर लेवल से चीज़ों को देखिए कि जो मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ इस वक्त में, मैं एग्जैक्टली सही कर रही हूँ। मेरा अगर मेरे दिल की आवाज़ जो मुझे बोल रही है, जो मेरी इंट्यूशन बोल रही है, मैं उसे फॉलो कर रहा हूँ ना अगर, तो ये बिल्कुल एक्यूरेट है, मुझे घबराने की ज़रूरत नहीं है, डिवाइन मेरे साथ है। हाँ, अगर आप गलत कर रहे हो, अगर आपका दिल कुछ कह रहा है और आप कर कुछ हो रहे हो, तो उसको लेकर के चेंजेस लाइए, उसको लेकर के एक्शंस लीजिए, आगे बढ़िए। जो कार्ड स्टार्टिंग में आया है कि कुछ आप ऐसा कर भी रहे हो। एंड ओवरऑल आपके लिए जो मैसेज है ना, overall have patience my dear, have patience, ठीक है। चाहे आप लोग Singles हैं, किसी चीज़ के लिए घबराइए मत। अगर कोई आपकी तरफ कोई रिलेशनशिप नहीं आ रहा है या कोई पर्सन आपकी तरफ नहीं आ रहा है, चाहे सिंगल है या चीज़ें ठीक नहीं हो रही है, इट मीन्स आपके अंदर प्रॉब्लम है। अपने अंदर जाकर के देखिए, आप अपने अंदर से कौन सी एनर्जीज को शिफ्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, जिससे वो चीज़ें ठीक होंगी। जैसे मैंने बोला, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, इक्वल गिव एंड टेक की यहाँ पर ज़रूरत है, इंपॉर्टेंस देने की ज़रूरत है। अगर आप फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं तो मत लीजिए, चीज़ें स्थिति बिगड़ सकती है। और जो लोग यहाँ पे Singles हैं, अपने पास्ट को रिलीज़ कीजिए, उन उस तरह के डाउट्स को, उन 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 फियर्स को, उन गिल्ट्स को आपको, उन रिग्रेट्स को आपको डिलीट करने की, रिलीज़ करने की ज़रूरत है। और अपनी लाइफ में पॉजिटिव चीज़ों, पॉजिटिव इमोशंस, पॉजिटिव रिलेशनशिप्स की तरफ देखने की ज़रूरत है, उनको बिल्डअप करने की ज़रूरत है। तो अपने ऊपर काम कीजिए। आपको यहाँ पर बोला जा रहा है किसी भी तरह के नेगेटिव थॉट पैटर्न्स में मत आइए और पेशेंस रखिए, डिवाइन सब ठीक कर रहे हैं, आपको उसके रिजल्ट्स मिलेंगे, फॉर श्योर मिलेंगे, ठीक है। Let's see, thank you Bhole Baba. उफ उफ मेरे कार्ड्स, ओके बच गए <laughs> जलते जलते बच गए। Thank you Bhole Baba. Please बताएं LIBRAs के लिए क्या और क्या मैसेज है, क्या गाइडेंस है आने वाले पंद्रह दिनों के लिए, क्या मैसेज क्या गाइडेंस है। Thank you. Simply love, ये मुझे दिखा था और मैं रखने वाली थी पर मैंने नहीं रखा। Okay thank you. Opportunity beckons, manifest, okay ये भी कार्ड है। मास्टर, देखिए ये पता है मुझे यही बता रहा है सबसे ज़्यादा Libras, shine, bottom of the deck. Again ये भी फियर के बारे में बता रहा है, ये भी स्टकनेस के बारे में बता रहा है, ठीक है। ये क्या बता रहा है कि आपके दिल में कुछ है जो आप एक ऐसे फियर को लेकर के बैठे हो, ऐसे किसी डर को लेकर के बैठे हो, ऐसे किसी रिग्रेट को लेकर के बैठे हो जो आपके हार्ट चक्रा को ओपन नहीं होने दे रहा है। उस पर काम कीजिए आप, जिस वजह से कि आप आने वाली जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं ना, चाहे वो कोई भी लाइफ के एरिया की हो, आप उस तरफ देख नहीं पा रहे हो।
पास्ट है आपका कुछ, ठीक है, जिससे आप बाहर नहीं आ पा रहे हो। अभी कोई देखिए वो आपके डिसीड डिसीडेड वंस हो सकते हैं जो इस जीवन से जा चुके हैं, शायद आप उन्हीं में ही अभी स्टक्ड हो, नेगेटिवली स्टक्ड हो कि आप अभी भी उनको याद करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो क्या बोल रहे हैं आपको। ये डिसीडेड वंस की एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, चाहे वो कोई छोटे हो या बड़े हों, लेकिन वो आपको कह रहे हैं कि हमें प्यार से याद करो। आपकी लाइफ में ना, ओ माय गॉड लिब्रास, ये भी चीज़ है आप में से बहुत लोगों की लाइफ में कि जो आपके अपने, जिनके साथ शायद आपका बहुत एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड था, वो आपके मदर फादर हो सकते हैं, आपके ग्रैंड पेरेंट्स हो सकते हैं, चिल्ड्रन, हस्बैंड वाइफ, जो जा चुके हैं इस दुनिया से, ठीक है, ऐसे लोगों की मैं बात कर रही हूँ। आप उनकी एनर्जीज में अभी स्टक्ड हो नेगेटिवली, आप उनको याद करके बहुत रोते हो, बहुत दुखी होते हो, उनके जाने से आपको बहुत खालीपन फील होता है, ऑब्वियस है होगा, लेकिन वो आपको बोल रहे हैं कि ये आपके हार्ट चक्रा को ब्लॉक कर रहा है, ये ऊर्जा उनको आपसे कनेक्ट करने में एक ब्लॉकेज क्रिएट कर रही है। आपके जो आपके लव्ड वंस हैं वो ऑलवेज आपके साथ है, वो आपको बहुत प्यार करते हैं और वो आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, वो आपसे कनेक्ट होकर के आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में ब्लेसिंग्स को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, जो शायद आपने आ, वो भी चाहते थे और जो आप भी चाहते हो, जो आपके हाईएस्ट गुड के लिए है और जो आपकी पोटेंशियल है वो मैनिफेस्ट करवाना चाहते हैं आपके साथ मिल करके। आपकी लाइफ में जैसे कहते हैं ना, वो पोर्टल्स को ओपन करना चाहते हैं, लेकिन आप जो है ब्लॉक्ड हो क्योंकि आप उनको बहुत ही दुख से याद करते हो। तो उस एनर्जीज को हील करो माय डियर, क्योंकि आपकी अपॉर्चुनिटीज, आप अपनी पोटेंशियल को नहीं समझ रहे हो। यहाँ पर भी इन्फिनिटी का साइन है, आप अपनी पोटेंशियल को नहीं समझ रहे हो। चीज़ें आपके पास आती हैं लेकिन आप उन्हें ग्रैब नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि आपने, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, उस पर काम करने की ज़रूरत है, उसको हील करने की ज़रूरत है। और आपके लव्ड वंस चाहते हैं कि आप उनको, जो उनके साथ बिताए हुए अच्छे पल है ना, जो अच्छे पल उनके साथ आपने बिताए हैं, उन्हें याद रखिए, उन्हें याद करके खुश होइए, ना कि आपको रोना है। क्योंकि जब आप रोते हो तो आप अपने हार्ट को भी ब्लॉक कर रहे होते हो और आप उनके साथ अपने कनेक्शन को भी ब्लॉक कर रहे होते हो। ब्लॉक मतलब वो तो आपको देख सकते हैं, वो आपको, आपकी लाइफ को देख सकते हैं, लेकिन आप उनके मैसेजेस रिसीव नहीं कर पाते फिर, समझ रहे हैं। और वो आपको यहाँ पर यही बता रहे हैं कि भाई आपकी पोटेंशियल अनलिमिटेड है, आपके पास वो स्ट्रेंथ है, आपके पास वो सारे रिसोर्सेज हैं कि आप यहाँ पर ना इस वक्त आप शाइन करने के लिए हो, ठीक है। और वो आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अपने हार्ट चक्रा को ओपन कीजिए लिब्रास, अपने हार्ट चक्रा को ओपन कीजिए, अपने हार्ट चक्रा को हील कीजिए। किसी भी तरह का जो ग्रीफ आपने अपने अंदर डाल रखा है, कोई ग्रीफ है, कोई रिग्रेट है, कोई फियर है, ऐसी चीज़ें ब्लॉक करती है आपके हार्ट चक्रा को। आप देखिए आपके साथ क्या है, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, ये बता रहा है कार्ड अभी भी।
इवन जो लोग अभी काम कर रहे हैं, मैं उनके लिए भी यही बोलूँगी कि अभी काम नहीं हुआ है लिब्रास हार्ट चक्रा पर, तो प्लीज़ इस पर काम कीजिए, प्लीज़ इस पर काम कीजिए, अभी काम करना है। ओके, thank you Bhole Baba. और क्या मैसेजेस हैं और क्या आ रहा है आने वाले पंद्रह दिनों के लिए? स्टॉर्म वार्निंग, ओह एग्जैक्टली वही चीज़ है आपका north node, man holding a coin, okay, thinking women, hmm, one last card, contract. देखिए ये जो टाइम है ना थिंकिंग मैन, एग्जैक्टली मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि आप लोग या तो किसी कॉन्ट्रैक्ट से बरी होने वाले हैं, ठीक है, किसी चीज़ से फ्री होना चाह रहे थे तो वो फ्री हो सकते हैं, और कुछ लोगों के लिए है कि आप किसी कॉन्ट्रैक्ट में बंध रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट इन द सेंस, ये मुझे बहुत से लोगों के लिए ना कुछ मैरिज की वाइब्स आ रही हैं, ठीक है। मैरिज हो सकती है कुछ लिब्रास की, यहाँ पर आने वाले ये जो पंद्रह दिन है, मैरिज कमिटमेंट फिक्स होना, कमिटमेंट मिलना आपको, सॉरी मैरिज फिक्स होना, कुछ ऐसे, या फिर कोर्ट मैरिज आप लोगों की हो सकती है, कुछ ऐसी एनर्जीज भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, ठीक है। और यस, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि देखिए आप ना बहुत थिंकिंग वुमेन का भी कार्ड यहाँ पर आ गया है लिब्रास, कि बहुत ही ज़्यादा ओवर थिंकिंग में हो, बहुत ही ज़्यादा। आपको यहाँ पर बोला जा रहा है ये जो आपकी ओवर थिंकिंग है ना, ये आपको, I am so sorry मैं बोलना नहीं चाहती ऐसी चीज़, ये आपको ले डूब सकती है। बस आप इस चीज़ को, इस मैसेज को समझो और इस पर काम करो। इसे नेगेटिवली लोगे तो भाई फिर इसी एनर्जीज में स्टक रहोगे और फिर ऐसी ही एनर्जीज को आप इन्वोक करोगे, समझ रहे हो? तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है अपनी ओवर थिंकिंग पर काम कीजिए लिब्रास, जिनके लिए भी ये मैसेज है प्लीज़ वो रिसीव करें, ठीक है। अपनी ओवर थिंकिंग पर काम कीजिए और अपने माइंडसेट को पॉजिटिव कीजिए। और यहाँ पर आपके लिए जो आने वाले समय में ये जो मैं शिफ्ट देख रही हूँ कि कुछ ना कुछ है आपके अंदर जो आपको फील होगा, ठीक है, ये आपके लिए ब्लेसिंग है कि कुछ है जो आपको लगेगा कि ये एक स्ट्रॉन्ग, ये एक रॉन्ग फाउंडेशन था और वो गिर के या फिर वो वो चीज़ जो है गिर रही है और आप एक नई फाउंडेशन, एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन खड़ी कर रहे हैं, जहां पर आपको सपोर्ट भी है, फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिलेगा। ये मुझे ना आपके लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग, ये पार्टनरशिप मुझे बहुत लग रही है, पार्टनरशिप में भी आप लोगों के लिए हो सकती है, ठीक है। पार्टनरशिप आना, किसी के साथ मिल करके काम करना, यहाँ पर भी आपके लिए एक मैसेज था कि अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि आप अकेले कर लेंगे लिब्रास, तो देखिए थोड़ी गाइडेंस आपको ज़रूरत है। गाइडेंस की आपको या फिर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना या किसी की गाइडेंस के लिए आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि कलेक्ट कीजिए, आपके लिए वो सपोर्ट भी है, वो हेल्प मौजूद है आपके लिए।
और विद द कॉन्ट्रैक्ट ऑल्सो ये कार्ड ना मुझे बहुत ही ऐसा दिखा रहा है, कर्मा का जिसे कार्ड बोलते हैं ना, कर्मा रिटर्न, ठीक है। तो आपने जो भी कर्म करे हैं ना वो आपको ज़रूर पे ऑफ होंगे, डोंट वरी। बस अपनी इंटेंशंस को प्योर रखिए। ये क्या, ये कार्ड ना आपको यहाँ पर क्या बोल रहा है, a time to give rather than take. ये वक्त ना लेने का नहीं है, देने का ज़्यादा है। तो आप अपनी तरफ से जितना गिवर बन सकते हो ना, चाहे अपने रिलेशनशिप्स में हो, चाहे अ, अपने करियर में हो, चाहे आप अ, अ, किसी भी फॉर्म में, चाहे मैं अपने आसपास के लोगों की भी बात कर रही हूँ, जितना आप गिवर की एनर्जीज, गिवर का एक रोल प्ले करो ना, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब ये रोल किस तरीके का प्ले करना है आपको, कहने का मतलब जहाँ आपको लगे कि जो आपसे ओहदे में छोटे हैं लोग, ठीक है, या फिर जहाँ जो नीडी पीपल्स हैं, कोई एनिमल है, कोई बर्ड है, कोई भी ऐसा जीव जंतु, कोई प्राणी, कोई पक्षी, कोई इंसान जिसे आपकी मदद की ज़रूरत है, चाहे वो कोई बच्चा है, चाहे वो कोई बूढ़ा है, चाहे वो कोई जवान है, उसकी जिस भी फॉर्म में, जिस भी तरीके से आप मदद कर सकते हैं कीजिए। यहाँ पर मैं आपको क्वांटिटी वाइज नहीं बोल रही कि आपको इतनी मदद करनी है लिब्रास, इतनी अगर आप कर पाएँ, आपकी बस इंटेंशंस प्योर होनी चाहिए, नीयत अच्छी होनी चाहिए, इतनी भी अगर कर पाएँ तो वो कीजिए। एक गिवर की एनर्जीज में रहिए। देखिए आपकी लाइफ में ना सारी चीज़ें बैलेंस होंगी और आप बिल्कु-, आपको बिल्कुल सही डायरेक्शन मिलेगी और आप अपने लाइफ पर्पस को जियोगे, ये फॉर श्योर है। बस अपनी तरफ से ना एक गिवर वाली एनर्जीज में रहो। अभी ये वक्त सिर्फ ये नहीं सोचना कि मुझे इस रिश्ते से क्या मिल रहा है, ये पंद्रह दिन खासकर मुझे उसमें से क्या मिल रहा है, मुझे करियर में क्या मिल रहा है, मैं कितना दे सकता हूँ, मैं किस तरीके से दे सकता हूँ, बस देने के बारे में सोचो। जितना देने के बारे में प्योर इंटेंशंस के साथ सोचोगे ना, उतनी ही स्टेबिलिटी को, उतनी ही राइट डायरेक्शन को आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करोगे, ठीक है। ये आपके लिए मैसेज था। लास्ट एक और मैसेज है आपके लिए, बहुत लंबी वीडियो हो रही है, प्लीज़ भोले बाबा एक मैसेज और दे दीजिए प्यारे लिब्रास के लिए। थैंक यू। पंद्रह दिनों के लिए हिडन डेप्थ्स, एग्जैक्टली जो मैं आपको बोल रही हूँ ना कि देखिए <clears throat> something hidden is about to come to light. Oh my God, moon का कार्ड भी था। Perhaps a secret of memory at the back of your mind. When we expose what's hidden, we can become free. See, मैं बोल रही हूँ ना, oh my God, bottom of the deck भी आपके लिए सॉलिट्यूड है। ये बहुत ही पावरफुल मैसेज है माय डियर लिब्रास। कुछ है अवेकनिंग आपके अंदर, कुछ है शिफ्ट आपके अंदर। ये यूँ ही नहीं आप नॉर्थ नोड को चूज कर रहे हो माय डियर, ऐसे ही नहीं कोई कर लेता नॉर्थ नोड चूज करना। हर कोई अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहता है, अपने साउथ जोन में रहना चाहता है। यहाँ पर आप नॉर्थ नोड को चूज कर रहे हो क्योंकि आप एक स्टार हो, आप यहाँ पर चमकने के लिए आए हो और कुछ है आपके अंदर जो एकदम से आपके सरफेस लेवल पर आएगा।
ये बताया जा रहा है ना कि कुछ आपकी मेमोरी में ही है जो आपको वो क्लिक करेगा। समझ रहे हो आप कि यस मैं ये करने आया था, मुझे इस तरफ आगे बढ़ना है, कुछ ओपन हो रहा है। और उसके लिए सॉलिट्यूड की एनर्जीज में जाना बहुत ज़रूरी है, उसके लिए आपका नेचर के साथ कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, उसके लिए आपका मेडिटेट करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन कुछ तो है यहाँ पर जो आपके लिए हो रहा है, बहुत ही बड़ा कुछ इन पंद्रह दिनों में। <laughs> तो यस, इस रीडिंग को क्लेम ज़रूर कीजिए और इस गाइडेंस को फॉलो कीजिए माय डियर। और आपसे अगर कनेक्ट हुई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, और गाइडेंस मिली है, मैसेजेस मिले हैं तो प्लीज़ डिवाइन को थैंक यू ज़रूर बोलिएगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, अपनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा माय डियर। अगर किसी के लिए इसमें मैसेज है, गाइडेंस है, तो वो एक भला आप उसके लिए कर रहे हैं, उस तक ये मैसेज डिलीवर कर रहे हैं, उसको वो गाइडेंस मिलेगी। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.